बेटा पे एलिगेशन लगाया क्रूज वालों ने कि इसके पास से 2.4 ग्राम गांजा मिला और वो कब मिला? जब दो तारीख को ये केस हुआ आर्यन प्रकरण तो उसमें इसको नहीं पकड़ा गया। चार तारीख को क्रूज वालों ने उसको हैंडओवर किया एनसीबी वालों को कि इसके पास से 2.4 ग्राम गांजा मिला और अब इन साव को पीते हुए दो बार इसको पकड़ा गया। तो ये एलिगेशन क्रूज वालों ने लगा के एनसीबी वालों को सपुर्द किया। एनसीबी वालों ने जांच में पाया कि क्रूज वाला जो बोल रहा है ये क्रूज के द्वारा, उसी के द्वारा फिर हमारे ऊपर चार्ज लगाया गया, कोर्ट में हमको फॉरवर्ड किया गया। कोर्ट में हम लोगों ने अपनी बात को सही रखा, अपना हमारा सारा जो सत्य था उसको बताया गया। कोर्ट में हमारे हमारे जो एडवोकेट थे धनबाद के विकास भुवानिया और मुंबई के वरिष्ठ अधिवक्ता थे, ये सब सब मिल करके हमारा केस को सब सामने कोर्ट के सामने लाए और कोर्ट ने हम लोगों का बात को समझते हुए हमको नीचे ही कोर्ट से प्रदान बेल प्रदान किया गया, जिसमें हम लोगों को लगा सब प्रथम दृष्टता में सत्य माना गया।
देखिए, यहाँ से जो राउरकेला से गए थे, टोटल कितना लोग गए थे, कब गए थे, क्या काम के लिए गए थे?
वो सात सात आदमी गए थे या क्रूज में घूमने गए थे, एक तारीख का यहाँ से गए थे और सभी आपस में दोस्त यार घूमने फिरने के हिसाब से गए थे कि इतना दिन लॉकडाउन है, चलो हम लोग घूम फिर के क्रूज में कोई रिलेशन नहीं है, कोई टच नहीं है, कोई ना कभी जानते थे ना कोई हम लोगों को मतलब है।
आर्यन खान के साथ उन लोगों का कोई रिलेशन?
तो यही सब हम लोग जब बताएं कि हम लोग उड़ीसा से हैं, हम लोगों को कोई लेना देना नहीं है इस केस से, हम लोग के पास ना किसी का कोई चैट है आपस में, ना हम लोगों का मोबाइल नंबर है उसके पास, ना हम लोगों के पास किसी का मोबाइल नंबर है। तो ये सब सब सत्यता जानते हुए हम लोगों को न्यायपालिका से भरोसा था, वहाँ से हम लोगों को नीचे कोर्ट पर
तो इतना हाई हाई प्रोफाइल केस में बेटे की एनसीबी द्वारा गिरफ्तारी, तो सारा देश
एनसीबी द्वारा कोई गिरफ्तारी हमारे बेटे की नहीं है। हमारी हम हम आपको बताएं, हमारा जो भी गिरफ्तारी हुआ एनसीबी के द्वारा नहीं हुआ। क्रूज का वो जो सिक्योरिटी ऑफिसर था पाटिल, उसने हम लोगों को हैंडओवर किया, उसके कारण ये सारा केस हुआ। एनसीबी द्वारा हमारे बेटा को गिरफ्तार नहीं किया गया, ना ही कोई रिकवरी उसके पास से की हुई है।
तो अभी न्यायपालिका भगवान पर क्या आशा रख?
भग, हम भगवान जगन्नाथ से हमारा प्रार्थना है, जैसे भगवान जगन्नाथ हमको प्रथम दृष्टा में सबसे पहला बेल मनीष राजगढ़िया को मिला, वैसे ही आगे से भी भगवान जगन्नाथ हमको सत्य को साथ देते हुए हमारा विरुद्ध जो भी केस है उसको ख़त्म करवाएंगे।